एक्ट्रेस Jacqueline Fernandes और कॉनमैन सुकेश चंद्रशेखर की फोटो सोशल मीडिया में वायरल हो रही हैं। ऐसे में एक्ट्रेस ने आज सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर मीडिया से प्राइवेसी की गुजारिश की है। उन्होंने कहा कि यह मेरे लिए कठिन दौर है और मैं चाहती हूं मेरे पर्सनल स्पेस में दखल ना दिया जाए। जैकलिन 200 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग में नाम आने के बाद मुश्किलों में फंस गई है। जैकलिन ने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके कहा, इस देश ने और यहां के लोगों ने मुझे हमेशा जबरदस्त प्यार और सम्मान दिया है। इसमें मेरे मीडिया के दोस्त भी शामिल हैं। मैंने आप सबसे कुछ न कुछ सीखा है। इस समय मैं एक बुरे और कठिन दौर से गुजर रही हूं। मैं मीडिया के अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट कर रही हूं कि इस तरह की फोटो Circulate ना करें जो प्राइवेट है और मेरी प्राइवेसी में दखल दे रही है। आप अपनों के साथ ऐसा नहीं करते, इसलिए मुझे लगता है कि आप मेरे साथ भी ऐसा नहीं करेंगे। मुझे ये उम्मीद है कि जल्द ही न्याय होगा। Jacqueline Fernandes और सुकेश चंद्रशेखर का कनेक्शन पहले ही जांच के दायरे में है, क्योंकि एक्ट्रेस को ठग सुकेश से कई महंगे तोहफे मिले थे। जैकलिन ने ईडी अधिकारियों को बताया था कि सुकेश चंद्रशेखर ने उन्हें कहा था कि वो जयललिता के परिवार से जुड़ा है और सन टीवी का मालिक है और उन्हें साउथ फिल्म इंडस्ट्री में फिल्में करने के लिए भी कहा था। जैकलिन ने यह भी खुलासा किया कि सुकेश उनके मेकअप आर्टिस्ट के माध्यम से उनके संपर्क में आए थे। जब सुकेश चंद्रशेखर इस साल की शुरुआत में कुछ समय के लिए जमानत पर बाहर था, तब उसकी मुलाकात जैकलिन से हुई और दोनों की कुछ फोटोज सोशल मीडिया पर वायरल भी हुई। बताया जा रहा है कि जैकलिन के अलावा सुकेश एक्ट्रेस नोरा फतेही से भी मिला था और उन्हें भी महंगे गिफ्ट दिए थे। सुकेश ने रैनबैक्सी के पूर्व फाउंडर को जेल से बाहर निकालने का झांसा देकर उनके परिवार से 200 करोड़ रुपए की ठगी की है। कहा जा रहा है कि यही पैसा वो फिल्मी कलाकारों पर लुटा रहा है। सुकेश ने जेल से ही फोन पर कई एक्ट्रेसेस से कांटेक्ट किया, खुद को बहुत बड़ा आदमी बताकर उन्हें अपने जाल में फंसाया था। उन्हें महंगे तोहफे दिए थे। इनमें महंगी गाड़ी, ज्वेलरी और हवाई यात्रा का खर्च भी शामिल है। दावा है कि इस लालच में चाहत खन्ना, नेहा कपूर और नोरा फतेही ने सुकेश से तिहाड़ जेल में कई बार मुलाकात भी की थी। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।